नमस्ते, लतास किछीन में मैं लता जेन आपका स्वागत करती हूँ चावल की खीर बहुत ही स्वाधिस्ट दैजर्ट है इसे चावल दूर मेवा और चीनी से मिलाकर बनाया जाता है आज मैं आपके सामने बनाने जा रही हूँ चावलो की खीर आईए देखते हैं चावलो की खीर बनाने के लिए इन चीजों की आविशकता होगी 1 लीटर फुल क्रीम दूद 1.5 कप मखाने जिनने मैंने चोटे टुकड़ों में काट लिया है 60 ग्राम बांसमती चावल आप चोटे टुकड़े चावल भी ले सकते हैं 80 ग्राम के लगबत चीनी आप अपने स्वादानुसार चीनी की मात्रा कम जादा कर सकते हैं 15-20 धागे केसर के जिनने मैंने एक बड़ा चम्मच गरम दूद में 2 घंटे पहले भिगो कर रखा है 2 बड़े चम्मच किश्मिश जिनने मैंने पानी से धो लिया है 2 इंच नारियल का टुकड़ा जिसे मैंने पतला पतला काट लिया है 20 बादाम जिनने मैंने पानी से भिगो का रखा था और इनका छिलका उतारकर लंबाई में काट लिया है 20 काजू कटे हुए आदा छोटा चम्मत इलाइची पाउडर आईए चावलो की खीर बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम यह हैवी बॉटम पैन लेंगे या भगोना लेंगे इसमें हम दूद को डाल देंगे पैन के इंचे ग्यास अन कर देंगे अब हम इन चावलो को थोड़ा बारिक कर लेते हैं चावलो को मैंने पहले पानी से दोकर आदा गंटा पहले भिगो दिया था तो चावल सॉफ्ट हो गए और आस्थानी से बारिक हो सकते हैं दूद बॉयल हो चुका है और अब यह चावल हम इसमें टाल देंगे चावलो को चला देंगे और आज को दीमा रखेंगे दीमा इसलिए रखेंगे नहीं तो खीर नीचे लग जाएगी दूद को बीद बीच में चलाते रहेंगे मखानों को पानी से दो कर दूद में डाल देंगे मखानों को भी दूद में डाल देंगे दूद चावल और मखानों को मिला देंगे अब गैस को थोड़ा बढ़ा देंगे अब गैस को कम कर देंगे खीर में यह वाद ध्यान रखने कि है कि खीर को चलाते रहें बराबर वरना खीर नीचे जल सकती है खीर धीमी आज पर पक रही है और चावल धीरे धीरे फुलने लगे हैं खीर को गाड़ा होने तक पकाना है इतने खीर बनने में लगवक 45-50 मिनट लगते हैं खीर काफी गाड़ी होने लगी है अब हम इसमें नारियल के पीसीज भी डाल देंगे चावल गल चुके हैं अब हम इने थोड़ा कल्ची से प्रेस करते हैं जिससे ये दूर में अच्छी तरह से मिल जाएं खीर काफी गाड़ी हो गई है और मलाईदार भी है अब हम इसमें इलाइची पाउडर डाल देते हैं केसर डाल देंगे मिला देंगे अच्छी तरह से अब ड्राइफ फूर्ट डाल देंगे सबको मिला देंगे केसर से खीर का कलर भी बहुत सुंदर आता है और खुष्पू भी बहुत अच्छी आती है खीर का बहुत ही अच्छा टेक्सिर आया यह आए अब हम गयस बंद कर देंगे पांच मिनट खीर को ठंड़ करेंगे और फिर इसमें चीनी अगर अगर हम बहुत तेज में डाल देंगे तो फट भी सकती है खीर, तो इसलिए हम थोड़ा सा ठंडा करके खीर को तब इसमें चीनी मिक्स करेंगे, अब हम इसमें चीनी मिक्स कर देंगे, आप अपनी इच्छा अनुसार इसमें मेवा डाल सकते हैं, अख्रोट भी डाल सकते हैं, पिस्ते डाल सकते हैं, जो मेवा आप पसंद नहीं करते उसको मठ डालें खीर को सर्विंग बॉल में निकाल लेंगे चावलो की खीर बनके तयार है खीर बहुत ही स्वादिश बनी है आप इसे किसी भी फेस्टीवल पर या किसी विशेश औसर पर बना सकते हैं आप इसे लांच या डिनर में słीट डिश की तरह सर्व कर सकते हैंhus केसा, क्विर को ठंडी करके खा सकते हैं और गनम भी सफ़ कर सकत खीर देखने के लिए आपका धूर्बाद